Hi friends, question number 26 देखते हैं, ठीक है। In the given figure OPQR is a rhombus, three of whose vertices lie on a circle with centre O. If the area of the rhombus is 32 root three square centimetre, find the radius of the circle. ठीक है, तो देखो इस फिगर को ध्यान देखो, ध्यान दो, ठीक है। तो ये क्या है आपका, आपका OPQR क्या है, rhombus है। इस rhombus के जो थ्री वर्टाइसेस है वह सर्कल पे ही लाई कर रहा है। तो कह रहा है कि इस सर्कल का जो रेडियस है, डैट मीन्स OP कहो चाहे OQ कहो या OR कहो, इसकी आपको रेडियस फाइंड आउट करनी है। तो कैसे फाइंड आउट करोगे, चलो देखो क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखो ये क्या है, यह हमारा सर्कल है और ये सेंटर है। तो rhombus के जो rhombus जो है, rhombus के थ्री वर्टाइसेस जो है किस पर लाई है, सर्कल पे ही। तो एक यह हो गया, एक यह और एक ये और ये, ठीक है। तो आपका O है, ये P है, ये Q है और ये क्या है, R है, ठीक है। तो देखो यहां ध्यान देना, हमें क्या फाइंड आउट करना है, radius of circle, radius of circle मतलब सर्कल का रेडियस फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो और चीज इसमें दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, rhombus की एरिया दिया है, एरिया ऑफ द rhombus दिया है, कितना दिया है, 32 root three square centimetre, ठीक है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे रेडियस, तो यहां ध्यान दो। तो हम लोग rhombus के केस में एक प्रॉपर्टी के, प्रॉपर्टी के बारे में ऑलरेडी हम लोग सुन, जानते हैं। कौन सा प्रॉपर्टी है कि जो rhombus का जो डायगोनल्स होते हैं वह एक दूसरे को राइट एंगल पे बाइसेक्ट करते हैं। डैट मीन्स जो है ये जो PQ डायगोनल है, PQ डायगोनल है और QO डायगोनल है, दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। QP QO at, at मान लेते हैं यहाँ पे इसको L मान लेता हूं, ठीक है, एट L, ठीक है। यहाँ पे दोनों के दोनों जो है, जो PQ है, जो आपका P, PQ नहीं जी, ये PR है, PR है, PR है और QO है, PR और QO जो है इस rhombus का जो डायगोनल्स है, ये दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। ये भी स्टेटमेंट मैं इसमें लिख रहा हूं। देखो rhombus, diagonal of rhombus, diagonal, diagonals of rhombus Bisect each other each other at right angle at right angle ठीक है? एट राइट एंगल ठीक है? तो देखो डैट मीन्स जो है, यहाँ पे एंगल कितना होगा? 90 होगा होगा ना? तो देखो, ये जो क्यू ओ क्यू जो देख रहे हो, क्या ओ क्यू जो है रेडियस ऑफ़ सर्कल के इक्वल है कि नहीं? क्योंकि यहाँ सेंटर है और ये सर्कल पे क्यू पॉइंट लाई कर रहा है। तो डैट मीन्स जो हमारा ओ क्यू जो है, वह इक्वल है किसके? रेडियस के। तो ओ क्यू जो है, वह इक्वल है रेडियस के। और ये भी क्या है? rhombus का डायगोनल्स है। एक दूसरा आपका पी आर है। तो यहाँ देखो तो मान लेते हैं हमारा जो है, ये जो देखो, ये जो पी ओ जो है, ये क्या है? ये भी सर्कल का रेडियस है, क्योंकि सेंटर यहाँ पे है और एक यहाँ पे। तो दो पॉइंट को एक सर्कल पे और सेंटर पे जो पॉइंट उसको जो लाइन से ज्वाइन करते हैं, उसी को तो रेडियस कहते हैं ना। तो हमारा ये भी रेडियस है। डैट मीन्स ये भी इक्वल हो जाएगा किसके? आर के, ठीक है? तो हम इसको मान लेते हैं हमारा ये आर हो गया, ठीक है? और ये ओ क्यू जो है ओ क्यू जो क्या है, ये भी आर है। तो ओ एल की वैल्यू क्या हो जाएगा? आर बाई टू क्यों? क्योंकि हमने अभी देखा है कि जो पी पी आर जो है, वह ओ क्यू डायगोनल्स को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। सिमिलरली अब जो है क्यू पी जो है, वह भी क्या करता है? पी आर डायगोनल्स को टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है, बाइसेक्ट कर देता है, ठीक है? तो डैट मीन्स जो है, ये पी एल जो है, वो सॉरी आपका ओ एल जो है और क्यू एल दोनों इक्वल होगा किसके? आर के हाफ़ के, हाफ़ ऑफ़ आर के। डैट मीन्स ये हमारा कितना होगा? आर बाई टू। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देना ओ एल जो है वह हो जाएगा आर बाई टू, ठीक है? तो देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे O O P L triangle O P L में ध्यान से देखोगे, ये ओ पी एल तो कौन सा ट्रायंगल दिख रहा है? आपका राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है। तो राइट एंगल ट्रायंगल की हेल्प से जब हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे उसमें, तो क्या हम पी एल की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं? ऑफ कोर्स। तो पाइथागोरस क्या होता है? Hypotenuse, that means P O का square equal to sum of square of other two side. तो पी एल के स्क्वायर प्लस ओ एल का स्क्वायर, ठीक है? तो P O, P O already दिया, आर दिया है, तो आर आ गया, आर स्क्वायर. पी एल कितना है? पी एल की वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, प्लस ओ एल कितना है, तो ओ एल जो है आर बाई टू है, ठीक है? तो आर बाई टू का स्क्वायर आ गया।
तो देखो R square R by two को इधर शिफ्ट करते हैं तो आर बाई टू का square equal to P L का स्क्वायर। तो R square minus R square by four equal to P L का स्क्वायर। यहाँ कुछ नहीं तो वन, वन और फोर का एलसीएम लेंगे कितना होगा फोर, तो वन से फोर को डिवाइड करेंगे तो फोर बार में, देन फोर से आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो four R square minus of four से फोर को डिवाइड करेंगे तो वन बार में, देन वन से आर स्क्वायर को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा आपका R square equal to P L का स्क्वायर। तो फोर आर स्क्वायर में से आर स्क्वायर का कितना हुआ three R square by four equal to P L. देखो इधर स्क्वायर है तो स्क्वायर को इस साइड लाओगे तो क्या होगा, स्क्वायर रूट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आर का स्क्वायर जिसमें से एक आर तो बाहर आ जाएगा, यहाँ फोर है तो फोर को टू इंटू टू कर सकते हो, डेट मीन्स एक टू बाहर आ जाएगा, लेकिन थ्री जो है एक ही है इसलिए इसको रूट के अंदर ही रखेंगे। तो हमारा पी एल का वैल्यू आ गया कितना, R by two root three. तो देखो यहाँ पे तो ये पी एल का जो वैल्यू हो गया कितना निकल गया, पी एल का value R, R root three by two, लेकिन हमें चाहिए पी आर। तो पी आर इक्वल कितना होगा, तो पी आर जो है वह इक्वल होगा two times of P L, ठीक है। तो टू इंटू पी एल कितना हो गया, R into root three by two, two से two cancel, that means P Q equal to R root three आ गया, आर रूट थ्री। देखो हमारा जो है दोनों डायगोनल्स की लेंथ फाइंड आउट हो गया, एक डायगोनल्स जो है आर है, दूसरा डायगोनल्स जो है आर रूट थ्री है, ठीक है। तो हम लोग जो है जानते हैं rhombus की एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half of D one into D two, ठीक है। तो यहां देखना area of rhombus, area of rhombus क्या होता है, half of D one into D two, ठीक है। तो यह क्या rhombus का एरिया, और rhombus का एरिया ऑलरेडी इतने आप दिया हुआ आप कितना थर्टी टू रूट थ्री, ठीक है। तो देखो, ठीक है, तो यहां देखो तो आपका कितना हो गया यहाँ पे हाफ, और मान लेते हैं पी क्यू जो है, पी आर जो है ये किसके इक्वल हो, डी वन के, और डी वन जो है हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, डी वन तुम्हारा कितना, पी आर कितना है, पी आर जो है, सॉरी यहाँ पे पी आर होगा जी, हम पी क्यू पी क्यू लिख रहे हैं, यहाँ पे पी आर हो जाएगा, यहाँ पे पी आर होगा, ठीक है, पी आर हो जाएगा, ठीक है। तो पी आर इक्वल टू हो जाएगा आर रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब हमें ओ क्यू, तो ओ क्यू जो है वह इक्वल इसे मान लेते हैं डी टू, तो ये कितना आर हो गया, तो half of R root three into डी टू कितना है, आर है, equal to thirty two root three. तो यहाँ देखो, तो आर इंटू आर क्या होगा, R square root three by two equal to thirty two root three. देखो root three को क्या करो, जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो root three आपका नीचे आ जाएगा, तो फिर आप कैंसिल कर दो, इससे अच्छा जो है आप यहीं पे कैंसिल कर दो, ठीक है। आर स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, टू क्रॉस मल्टीप्लाई करो, थर्टी टू इंटू टू हो गया, तो आर स्क्वायर इक्वल टू, ये स्क्वायर नहीं आर, अब इस स्क्वायर रूट आ गया तो सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है, एट होता है। डैट मीन्स जो है आर का वैल्यू कितना आ गया, एट सेंटीमीटर। तो the radius, radius of circle is eight centimetre. Okay, तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.